आज हम पढ़ने वाले हैं हार्डी-वेनबर्ग प्रिंसिपल, यानी कि हार्डी-वेनबर्ग का सिद्धांत। ये जो टॉपिक है class twelfth biology chapter number seven evolution यानी कि विकास से लिया गया है। तो इस टॉपिक का ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड किया था, तो कई सारे हमारे व्यूअर और सब्सक्राइबर ने कमेंट किया कि सर ये जो टॉपिक है हम इसे समझ नहीं पा रहे हैं या इसमें जो फार्मूला है वह समझ नहीं आ रहा है। तो मैं बता दूं ये जो टॉपिक है थोड़ा हार्ड है, तो अपने व्यूअर और सब्सक्राइबर का ख्याल रखते हुए मैंने फिर इस वीडियो को यानी कि इस टॉपिक को सिंपल तरीके से एडिटिंग किया है और आप इसे पूरा देखें, आपको कंफर्म तरीके से समझ में आएगा, राइट्स। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके साथ मिस्टर Meraj Sir और आप देख रहे हैं साइंस अर्थ इंडिया चैनल। तो हम देखेंगे तो यहाँ पता चलेगा कि जो हार्डी-वेनबर्ग हैं इनका प्रिंसिपल क्या कहता है। तो दिस प्रिंसिपल से डैट, यानी कि हार्डी-वेनबर्ग का सिद्धांत कहता है कि that allele frequencies in a population are stable and it and is constant from generation to generation. यानी कि हार्डी-वेनबर्ग का सिद्धांत कहता है कि एक जीव, कोई भी जीव हो, राइट, उनका जो पॉपुलेशन है यानी कि उनका संख्या में वो अलील है। क्या है फ्रेंड्स, वे संख्या में वे अलील, अलील का मतलब मैं आपको बता दूं कि अल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन। मान लीजिए कोई ऐसा जीन है जैसे कि, अ, जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पे कैपिटल ए और ए स्मॉल ए, इसी को हम कहेंगे अल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन। किसी भी जीव के अंदर कैपिटल ए स्मॉल ए अगर है तो ये अल्टरनेट है, ये तो कैपिटल है तो ये क्या है, स्मॉल है, ये दोनों जीन उस जीव के अंदर है तो इसी को हम एलील कहते हैं, राइट। तो ये जो हार्डी-वेनबर्ग हैं ये कहना चाह रहे हैं कि कोई भी जीव की संख्या में अगर वो अलील है, कोई भी जीव संख्या में क्या है, वो अलील है, और उसकी जो आवृत्तियाँ या उनके जो लोकस हैं वे सुस्थिर होती हैं, राइट, जो एक पीढ़ी से यानी कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक निरंतर ये रहती हैं, राइट। तो आइए इसको हम अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे कि हम यहाँ देखेंगे तो हमें समझ में आएगा कि जैसे कि कोई ऐसा जीव जिस जो, अ, जिसके अंदर कैपिटल ए और जो है कि कैपिटल ए कैपिटल ए और स्मॉल ए स्मॉल ए दो जीन हैं, अलग-अलग ये जीव हैं। चलिए हम ले लेते हैं कोई भी समुदाय, जैसे कि मच्छरों का समूह या बिल्लियों का समूह ले लेते हैं या मक्खियों का समूह लेते, ले लेते हैं या कोई भी जीव का समूह ले लेते हैं। जिस चलिए हम मच्छर का ही समूह ले लेते हैं। कोई कैपिटल ए कैपिटल ए वाला है, कोई स्मॉल ए स्मॉल ए वाला है, उनकी जो पीढ़ी उत्पन्न होगी ये जो है कि हाइब्रिड होंगे, कैपिटल ए स्मॉल ए, इसी को हम अलील कहेंगे, राइट। तो यहाँ पे लिखा भी है अल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन, यही हमारा क्या है, अलील है, यानी कि allele alternate form of gene, right. तो इनमें अगर मीटिंग रैंडम होती है, रैंडम का मतलब यहाँ इससे मतलब है कि जैसे कि मच्छर की जातियां हैं तो मच्छर की जातियों में कई जातियां होती हैं, एनाफिलीज होता है, कैलिक्स होता है, एडिस होता है। तो कोई भी जाति में, यानी कि चलिए हम एनाफिलीज मच्छर की जाति को ले लेते हैं, प्रजाति को ले लेते हैं। अगर उनमें मीटिंग रैंडम होती है, अगर वो दूसरे जाति से रिप्रोडक्शन नहीं करता है, यानी वे केवल एनाफिलीज से ही रिप्रोडक्शन करते हैं और उनमें कुछ फाइव जो स्टेप हैं अगर वे ना हो और मीटिंग रैंडम हो तो क्या होगा, यानी कि फाइव जो फैक्टर हैं वे ना हो। तो फाइव फैक्टर क्या हैं, यहाँ पे हार्डी-वेनबर्ग कहते हैं कि किसी भी जीव के संख्या में फाइव ये फैक्टर अफेक्ट होते हैं, लेकिन अगर यहाँ पे ना हो तो ये कौन कौन से फैक्टर हैं, जीन माइग-, माइग्रेशन या जीन फ्लो कहते हैं इसको, हिंदी में इसे जीन पलायन या जीन प्रवाह कहा जाता है। दूसरा है जेनेटिक ड्रिफ्ट, हिंदी में इसे आनुवंशिक विचलन कहते हैं। तीसरा है म्यूटेशन, यानी कि हिंदी में इसे उत्परिवर्तन कहते हैं, यानी कि एकाएक चेंजेज आ जाए, कोई भी जीन का बदलाव हो जाए तो उनके लक्षण बदल जाए। अब इसमें चौथा है जेनेटिक रिकम्बिनेशन, यानी कि आनुवंशिक पुनर्योगज। पांचवा है नेचुरल सिलेक्शन, यानी कि नेचर के द्वारा, यानी कि प्राकृतिक वरण। अगर ये पांचों स्टेप ना हो और मीटिंग जो हो रही है रैंडम हो रही है, राइट, तो क्या होगा। तो आइए इसको हम और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं, राइट। तो कोई भी जीव संख्या में क्या है, वे अलील है, राइट। कोई भी जीव का संख्या है, यानी कि आ, कोई भी जीव का संख्या है वो क्या है, वो अलील है। तो मान लीजिए ये अलील है, राइट। अब चलिए अभी होगा क्या, मान लेते हैं ये कैपिटल ए है, ये स्मॉल ए है, तो ये दोनों डिप्लॉयड हैं, राइट। तो ये कैपिटल ए का एफ मतलब फ्रीक्वेंसी होगा, इसका फ्रीक्वेंसी कैपिटल ए ही होगा, स्मॉल ए का एफ मतलब फ्रीक्वेंसी स्मॉल ए ही होगा। तो कैपिटल ए को हम स्मॉल पी से दर्शाते हैं और स्मॉल ए को हम स्मॉल क्यू से दर्शाते हैं, राइट। तो आइए अब यहाँ पे हम समझने का प्रयास करते हैं। तो मान लीजिए कोई मच्छर है, राइट, जैसे कि एनाफिलिस मच्छर है, उसमें capital A small A capital A small A, ये दोनों यानी कि एक ही जाति के बीच जो है रिप्रोडक्शन हो रहा है, यानी कि दूसरे जातियों से रिप्रोडक्शन नहीं हो रहा है, यानी कि एक ही जाति के बीच रिप्रोडक्शन हो रहा है, इसीलिए हम इसे रैंडम कहेंगे, यानी कि मीटिंग रैंडम हो रही है। तो क्या होगा, तो ये जो कैपिटल ए है इससे अगर फ्यूज करता है तो डबल कैपिटल ए बनेगा। फिर ये कैपिटल ए अगर इस स्मॉल ए से फ्यूज करता है, आप यहाँ देख सकते हैं, अगर स्मॉल ए से फ्यूज करता है तो कैपिटल ए स्मॉल ए होगा, राइट। फिर उसके बाद ये स्मॉल ए इस कैपिटल ए से फ्यूज करता है तो कैपिटल ए स्मॉल ए ही होगा। फिर ये स्मॉल ए इस स्मॉल ए से फ्यूज करेगा तो डबल स्मॉल ए यहाँ पे बनेगा, राइट। तो यहाँ पे हम देखेंगे तो यहाँ पे एक जो है डबल कैपिटल ए और दो जो है कैपिटल ए स्मॉल ए और एक डबल स्मॉल ए ये आ गया, राइट। तो यहाँ पे जो जीनोटाइप जो रेशियो है एक संबंधे दो संबंधे एक आया, यानी कि डबल कैपिटल ए एक है और कैपिटल ए स्मॉल ए ये दो है और डबल स्मॉल ए एक है, यानी कि इसका जो जीनोटाइप जीन वाला जो रेशियो है यह जो है कि एक संबंध दो संबंध एक आया, राइट। तो यहाँ पे ये जो कैपिटल ए है ये प्रभावी है, ये अपना लक्षण दिखा रहे हैं, और स्मॉल ए ये अप्रभावी है। तो ये प्रभाविता का नियम कहता है जो कैपिटल यहाँ पे जो लिखा गया है ये प्रभावी है, राइट। यहाँ पे अगर ये कैपिटल ए स्मॉल ए है तो कैपिटल ए वाले ही अपना लक्षण दिखाएंगे, स्मॉल ए वाले अपना लक्षण नहीं दिखाएंगे। जब वे स्वतंत्र होंगे यहाँ पे, राइट, तब ये अपना लक्षण दिखाएंगे। चलिए अब आगे देख लेते हैं, राइट। अब देखेंगे तो यहाँ पता चलेगा वही रेशियो यहाँ पे है एफ टू जनरेशन वाला, capital A capital A capital A small A capital A small A double capital A, right. चलिए हमने ऊपर बताया था कि जो कैपिटल ए है उसको हम स्मॉल पी से दर्शाते हैं, राइट, और जो स्मॉल ए है उसे स्मॉल क्यू से दर्शाते हैं। चलिए देख लेते हैं, यहाँ पे डबल कैपिटल ए है, राइट, तो दो पी यहाँ पे पी पी दो पी हुआ तो इसको हम इक्वल टू पी स्क्वायर लिख सकते हैं आसानी से, राइट, ये पी स्क्वायर हो गया। फिर उसके बाद ये कैपिटल ए और small A capital A small A ये दो बार आए हैं, यानी कि कैपिटल ए का मतलब यहाँ पे पी और स्मॉल ए का मतलब क्यू, राइट, फिर कैपिटल ए का मतलब पी और स्मॉल ए का मतलब क्यू। तो यहाँ पे देखा जाए तो हम आसानी से लिख, लिख सकते हैं two P Q, right, two P Q, right. अब देखेंगे तो ये डबल स्मॉल ए है तो राइट सी बात है, यहाँ पे दो जो है कि क्यू है तो यहाँ पे क्यू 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 यानी कि क्यू स्क्वायर यहाँ पे हम आसानी से इसको लिख सकते हैं, राइट। तब अब अगर हमने नीचे बताया कि अगर आ, ये जो है हार्डी-वेनबर्ग कहते हैं कि अगर ये फाइव फैक्टर ना हो, ये सब जो फाइव फैक्टर हैं ये अगर ये फाइव फैक्टर ना हो तो क्या होगा, तो वो जो फाइव फैक्टर नहीं अगर ना होते हैं, राइट, तो यहाँ पे सभी जीवों के जो लक्षण हैं वह कांस्टेंट होंगे, एक ही होगा। अगर वे पांचों फैक्टर ना होते, यानी कि जीन पलायन ना हो, आनुवंशिक विचलन ना हो, उत्परिवर्तन ना हो, आनुवंशिक पुनर्योगज ना हो, प्राकृतिक वरण ना हो, तो भले से capital A capital A capital A small A double small A अगर आए हैं लेकिन उनमें कोई बदलाव नहीं हुआ, राइट्स, उनमें कोई विकास नहीं हुआ, वह हमेशा एनाफिलीज के एनाफिलीज ही रह जाएंगे, राइट्स, राइट्स, ये हार्डी-वेनबर्ग कहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता।
ये ऐसा नहीं होता। ये इनमें से पांचों स्टेप ज़रूर काम करते हैं जिससे एक नई जाति बनती है और नई जीवन का शुरुआत होता है, यानी कि नया जीव का विकास होता है, राइट। अगर ये पांचों ना होते हैं तो जीवन, जीव, जीव हैं, यानी कि जो भी मच्छर की जातियां उनसे बनी रहेंगी। लेकिन अगर ये पांचों में से कोई भी एक हो जाए, जीन माइग्रेशन हो जाए, जेनेटिक ड्रिफ्ट हो जाए, म्यूटेशन हो जाए, जेनेटिक रिकम्बिनेशन हो जाए या नेचुरल सिलेक्शन हो जाए, तो विकास हो जाता है, एक नई जाति बन जाती है। तो आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, राइट। अगर समझ में आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद फ्रेंड्स।